अधि स्टूडेंट्स वेलकम करदें था दतूर स्टेडी क्लास ते यूतूब चैनल दे विच इस वीडियोग दिविच स्टूडेंट्स अपा क्लास 12 देली पलस 2 क्लास देली हिस्टरी सब्जेक्ट हिस्ट्री सब्जेक्ट दे जेड़े की वेरी शॉर्ट कोश्चन अंसर इंपॉडएंट एमसी क्यूज लेके आया है ते एमसी क्यूज देड़े के पाइस वीडियो दे विच करांगे स्टूडेंट से अपर दस चेप्टर ने करांगे पहले टैन चेप्टर पंजाब दे पं समध खांवाले चेप्टर तो लेके लास्ट वाले तक दुझ्जे एगलो सीख जुद तक ओपाट तो डबी है तो इस वीडियो दे चप्पा पहले टैन चेप्टर दे वेरी शॉर्ट कोश्चन अंसर एमसी क्यूज करांगे ते नालदी नाल में ताहनों होर भी जिन्ने भ पाटे इदे वी चौपा सारे डिस्कस करांगे वीडियो नुए एंड तक देखना ते वत्तो वद शीर करना इदे वी चौपा करांगे फिस्ट्री दे पहले 10 चेप्टर दे वेरी शॉर्ट कोश्चन अंसर एमसी क्यूज ते तहानों एमसी क्यूज क्यूज आउनगे 10 ते पंजाव शब्द दो कीपाव था पंजाव शब्द दो पाव है पंज द्रिया माईतर थी पंजाव शब्द जड़े की पंज प्लस आप दे मेल तो बनेया पंज प्लस आप दे मेल तो बनेया पंजाव ठीक है इवी कोश्चन इंपोर्टन है जिन्ने भी इंपोर्टन कोश पंजाब फार्सी पा शरह शर्द हेड़ी द्यवाध 14 भी फार्सी पा शरखब्द, धुड़ीछ सब्छ !!! पंजावद पंच दria मां दित तर्ति कॐ अगय है रिगवेधिका विच पंजाव न की सनावना पका रहा जान। बेसे स्प्टसिंदु कर जाने की साथ सिंदुकि सत्के की स्वी याल नदीय थी। जीमें रावी नूँ पस्च नी कहांदे सी, ते चिनावनु अधिक नी कहांदे सी, ते सतलूधनू शतु दरी कहांदे ठीक है? ते ब्यासनू तो व्यास ये कहांदे सी, जेलं विधसता, इवी जार रखना अग्य है महा कावा ते प्राणा विच पंजावनू केड़ा ना रता गया ता महा कावा ते प्राणा विच पंजावनू केड़ा ना रता गया ता महा कावा ते प्राणा विच पंजावनू केड़ा ना रता गया ता महा कावा ते प्राणा विच पंजावनू केड़ा ना र जोन है निंट्य अंद्यार। पंजावन की स्नाना पर जाना सी है निल्वुलाश्थ आंगे विडियो। पंजावन की चुते क्यों पूच्छ सुधार शुबलाशी है। युझा विरेस कि प्लूच्छ पंजावन की ना रत्ता को था ने तीकाल देम है। कि अक्पर दे समय कीडा कीड़े की वखरा पुरात कायी की तगर्स न मुल तान अन समय फिर दो प्र पाथे नहीं हुआ चया सकति पासी पूर समय दब कासी के लघा a dalोकि पिर एक फón कैसे निर्व झेल कौनगे लोहॉर शुबा ती लहॉर गसीन होथा ले उत्त्रादरीकार्यान समय पांजाबने ल्ँहार राज पंजाबने ब्रिटै सामराज देविच हैं है ठारांस सोником चैसले कना महारंजीर्ची छूहस कारै और रिए पंजाब नूं जड़े की ग्रिटे सामराज देविच मला लया गया सी ते इधा ना रखता सी उन्होंने पंजाब ते उस तो बाद अग्य है इनन विच होर भी पंजाब वाले कोश्चन जार करने जुरूर ता था नूं कि पंजाब पहली वाल बांड जड़े की 1921 वीच होई सी ते दिल्ली नूं पंजाब तो वक्ष करके 1911 वीच पार्थी रास्ता नी बनाया सी ते पंजाब दी पाशा दे दार ते बांड जा पुन्रल गठन कैसा आगदो सी इक नम्मबर 1908 याट पंजाब दी पाश रेदा आर्थी जड़े की बनड होई सी ठिक है ते ज़र 1947 पार्थ बंड जाब ता ओस समय पूर्वी पंजाब ते पच्छिमी पंजाब बने पूर्वी पंजाब पार्थ दे वीच नहा ते पच्छिमी पंजाब पाकिस्तान दे अग्या है पंजाब दे विच किन्य दवाबे ने ता पंजाब दे विच पंज दवाबे केड़े मुगल बाशा ने पंजाब दोपा गम इच बंड़े सी ओई कोश्चन आगया मैं तहां मुणी जड़े दिसकस कर रही सी लहौर ते मुलतान वाला ओव बंड़े सी अकवर ने पंजाब दी तलवार पंजाब मुँ पार दी तलवार जा खड़कू जा कहा जाना जा कोश्चन आप मन जाता हूं था कि पार दी तलवार जा खड़कू जा किन्यों कहा जाना ता पंजाब मुँ ठीक है किन्यों कहा गया पंजाब मुँ ते हिमालया परबद शब्द शब् अर्थ है वर्फ दा कर ते हिमाल्य परवद्धी सब्धा उच्छी छोटी केडें मांट अव्रेस्ट पार्वेश द्वार के नूं क्या जाना पंजावन पार्णत अप्रवेश द्वारगेन ऺंजाच्डवा कि द्वापे ने द्वाबा जिर्फी द्वाब का का जए six जलंदर तो शॉख हो गह ठीक है 20 जलंदर दॉज आगे तुझे इनुए आपंके यह जी विस्त जलंदर ह्कहाद डूरहिची द्वाब कोड़ी सबस्धा कंद करना घीए कि इसके द्वाब गया वीचला रावी चैचे कोड़ तो चनावकर्णे के ऊंद auth उन्देने राचनान धवाव है शाप eles आई लाग्ता तो परेकलत फाहर야 ंवी थे आई है परणय में जजच्द है यह घ़ित तो अब सिंध सागर दे विच जेलम ते सिंध नदीया दे दूद साइद विक सपाहिए लाग का यह लाग का आधी लाखर दे वीच जेलम रावलपिंडीश भी अटक मिया वाली ते लाखर ज़ादे आप जाओं नहीं है तो एकान म्रें वे क्वावया जेद अको मालवा ते जड़ाइक, शमचीना फिस सब्सक्राइक, और शक्रारिक जड़ाइक शन्यव को सब्सक्राइक, तो इत भी जड़ाइक, जड़ाइक प्नाल। उत्तक गुडगाओं ही सार एवले जिलेने मालवा कगर ते सातलूज बंगर कगर ते जमन दे विचकार ले लाकेने अगे कोश्यन नमबर नाइन्थ त्राइंदी पहली लड़ाई कद होई त्राइंदी पहली लड़ाई होई सी जड़ी की 1191 पहली लड़ाई ते जमन दे विचातलूज पिरत्वी राज चोहान जित्तायाई सी जित्ताया सी मुहमद गोरी हार गया सी बट दुजी जड़ी 1192 में दीविच होई सी जिस दे विच पिर्थ्युरा चहौन हारया सी ते महम्मद गौरी जित्त गया सी ठीक है महम्मद गौरी जित्त गया सी अगे है पानिपादी दूसरी लड़ाई पानिपादी पहले लड़ाई वी जा रखनियां पानिपादी पहल प्रायल 1526 वी देविच पानी-पैदी पहले लड़ाई होती ही यह अपने पड़ निए दुजी लड़ई मघंध गरंड साहब जी है संकल्ड को थो है तो अयद् ग्रैट संकल circumstance कुछ साहत कारीज संपोर्ण सचरी स्वीद्वी वीच होया दोर कैल स paraniene परकाश भाला परकाश्च हर्यमंद्र साहिव देविच किता गया सी ख़ण धेट पहले पांजर पहले पांजर पहले पांजर ते नौमे पाथ शेई नौमे पाथ शेई थे जड़े बाणी सी यह हो शिरी गुरु गोभी जिंगी ने दर्ज कित्ती सी ते इस तो लावा आद ग्रांस ळावधे वीच पंदरा पक्तानी बाणी दर्ज है 11 पटानी ग्यारां पट्ट पंद्रां पक्त पक्ता ने विचो सब्तो बद बाणी जड़ी की पक्त कवीर दिये ते गुरुआ ने विचो शिरीगुरु नानक देव जी जड़ी की बाणी है 970 शबद शिरीगुरु अंग देव जी दे बाहट सलोक कई था ते पन त्रहेट में मिल देन ते शिरीगुरु आमरदाश जी दे 97 शबद शिरीगुरु नामदाश जी दे 683 शबद ते सब्तो बाद बाणी हैंगी आदगरंसाइब दे विच शिरीगुरु अर्जन देव जी दी 216 जा 218 भी मिल दा ते नौमे पात्षाई जी दे 116 शबद जी दे विच उनाहाट शा श्रीगुरु नानक देवजी दी रचना ठीक है श्रीगुरु नानक देवजी ने रचया जबजी साहिब हुए अगले हैं दसम घरंट सहिब जी दा संकलन किसने किता सी दसम घरंट साहिव जड़े की 18 घरंट संकलन किता गया है इस दे विच श्रीगुरु गोबिन सेही दिवजी जी दो दरवारी कमी द चनामा द संकलन किता है पहाड़ी राजना लड़ान्या सोड़ी जाती नहीं परचीने ये यास दावरनने तेझ जब्फर नम मे ने शब्दी आर्थ है जितदी चिठी एहे जितदी चिठी चिठी श्रीगृू गोबिन सिंग जी ने दिन्ना कांगडा नामी स्थान तो औरंग जेव नू फार्सी दे विच लिख के जड़ी की पेजी सी इस चुठी दे विच शिरी गुरु गोबिन सिंग जी ने औरंग जेव दे जुलमा मुगल सैना पत्निय वलो जी दे कुरान दे चुठें साहों तो खेदा बड़ी ही दले रीते बहाद्री नाल वनन किता हो और दसमें गरंट साहब जी दा सबंद किस गुरु नाल है ता दसमें गुरु नाल श्री गुरु गोबिन सिंग जी नाल जाफ फर नामा किस गुरु साहिब ने लिख्या सी ता हून यह पाडिसकस कर ले श्री गोबिन सिंग जी दी आतम कथा बचित तरनाट का अके हैं पाई गुर्दास जी ने खुल किन्य वारां ने रचना किती है ता पाई गुर्दास जी ने उन ताली वारां दी रचना किती है पाई गुर्दास जी है कौन सी पाई गुर्दास जी श्री गुरु अमर्दास जी દી ઘ્ગે કલે જંઙખે તંએ બેતતે જ૫્તહે ટેગ ખ્થાલે ઔઘ સ્ઔે एना ने ओनताली वारां दी रचना किती है ते एना वारानु उनता वारानु शिरी गुरू अरजन देव की केके ना अनताली वारान देव दिच्चो पैली ते ग्यारमी वार बहुत सबधी हरे बहात्तप भलेए ते पाई गुर्दास जी ने आद गरण सहव जी नू लिखन दा कार्जवी केता है अगे हैं मेहरवान वाली जनम साखी दा लेकर कौन सी ता मेहरवान वाली जनम साखी दा जेड़े की लेकर कसी मनुहरदास ते मेहरवान है कौन सी? मेहरवान शिरीगुरु अर्जन देव जी शिरीगुरु अर्जन देव जी दे बड़े प्रापिर्थी जन्दस पुत्तर सी अपपा कैसा देया? की शिरीगुरु अर्जन देव जी दा पति जैसी मनोहरदास ठीक है जिनने मेहरवान वाली जड़ी की जन्मसाखी लिखी मेहरवान जन्मसाखी देलेखा का मनोहरदास ते मनोहरदास मेहरवान शिरीगुरु अर्जन देव जी देपती जेसी पाव की उनना दा शिरीगुरु अर्जन देव जी बड़े प्रापिर्थी चांद उनना इस तो पाव हैं शिरी गुरु नानक देव जीदे जीवनल सुमंदीद कटना मनू जन्मसाखियां कहा जल्दा है। पाई मनी सिंग जी ने जिडिकी ज्यान रतना वली दी रचना किती है। ते चौंती शिरी गुरु गोमिन सिंगे जी नानका प्राव्नल odnes वंदित ने ते इग शिरी गुरु तेक बहादर जी नान सुवंदीत ने बाकी हुकममें बाकी गुरु सहीवान ने तिय उनननु स्पत्नियं जिर अगला कोशन है शिरी गुर्सो बदा लेख कौन है ता गुर्सो बदा लेख कहा है सैनापत सैनापत ठीक है सैनापत अगला है सिखानी पक्त मलादी रचना किस ने किती है तो सिखानी पक्त मलादी रचना पाई मनी सिंग ने किती है ते सिखानी पक्त मलादी रचना पाई मनी ते पक्त रत्नवली सिखाने पक्त माला पाई गुर्दास जी दी ग्यारमी वारते अधारित है ठीक है ते इक अपने पहला डिसकस किता सी कोशन ग्यान रत्नवली ग्यान रत्नवली दी रचनवी पाई मनी सिंग जी ने किती है ते ग्यान रत्नवली पाई मनी सिंग जी दी प ते एक के एज्चे बच्चे बहुत खनी श़ुनствен कंप सोंदें कि अकबर नामा एकबर नामा ऑएट ही किस दी रचने जाय आएने अकबरी अकबर दी रचना नहीं है एहे उसदे दरवारी बावरी वेद्वान अब अब अलफ्वजल दी रचना थीके अबउंप अब अलफ् बावरी था बावर्दी ही रचना है बठाइने अकपर अकपर नामा है बावर्दी नहीं थे दरवारी कभी अबmbulवजल ही रचना भाने इस अबस OMद अभ्लसल कर जहाँ देर चना मदेर अवारी आईने अकपर नाम्थ टे तुझ सब्सक्राइब में अगला कोश्चिन है अपना जंग नामेद लेक काजी नूर मुहम्मद जंगा में लेक क्या एक कईवर कोश्चंग ने दर्वारी था सकर कौन सी तो ऑज़ाना किती। वह Whenever अगा अगर्वारी तोलिधत प्रीदी तर्वारीग उमदट उत्त तवरीग गनेश दास बडेरा दी पुस्तक केड़ी है तो चारे बाग जिमें चारे बाग किस दी रचना गनेश दास बडेरा दी खाल सा दरवार रिकार्ड किस पाशादे विच हन तही है गेने फारसी पाशादे विच तरीखे सिखा तरीखे सिखा दी रचना खुश्वक्त राईने किती सी तरीखे पंजाब तरीखे पंजाब एहे हैंगी तरीखे पंजाब गुलाम महयो दिन बुटे शादी गुलाम लेखक गुलाम महयो दिन बुटे शादी अंग्रेजी इसादन कंपनी दी नौकरी करदा सि अपना राइट अंसर हैंगा विल्यम ओस्बरन लोधी वांशिदा संस्थापक कान सी?मर, इस न लोधी पहत्य वैम लोधी ओनशिदा क शी? 1513 ganoعت पर 5وف मुक्त एना थे बीचित क्वषण आज suitsं कि किन दा मुडला ना न दौत की सदा मुड़ा नासी तनीजामखां जड़की मुड़ा नासी ओ हो सी सिकंदर लोथी C सोलमी सधीदेविच पंजाबा सउब्हेदार कौन सी दोल्थ खानों दीजाब का ल सी पंजाबदा airport पनजाब दाया सोवैधर 152 वे बिच्शा के बावर jedem पंजाब दाया सायार वका अग्ला है पंजाब से पहला हामल्पा का largely निलें से थियाल कुछा हें लिएक बोके टोसले फिर्टे। इस हम लेडी बावर ने सैदपूर्थे हमला कदो किता सी ता बावर ने जड़े की सैदपूर्थे हमला किता सी 1520 अगला है बावरत इब्राहिम लोदी विच पानी पाधी पहले डिस्क्रस कर ली 1560 अगला है बावर ने जड़े की शामल नहीं सी ता बाकी सारे शामल सी अगला है सोल्मी सदी दे शुरू विच पंजाब लोग का नमुखक किता की सी ता खेती बडी सोलमी सजरी शोरव बया wonders सब्सप्सेद सब्सेद रोख जोग सिधा सुल्मी सज़ले विच बपारी केंदर केल्व सिधानली सब्सेद रोखर फो शूल्मि स्थे शुरू उच बन्चाराः लोकाना प्रमृख तरम स्थे Bruce明 उल्म लोग कान शान, उल्मा लड़े की मुसलमाना डे तार्मीक नेता सान् तो आगला कोशन है अपना तो बाद अगला कोशन है अपना अगे हैं श्रीगूर्नानक देव जी ते पिता जी दा ना की सी, ता श्रीगूर्नानक देव जी दे पिता जी दा ना सी महता पालू जी, जड़ी की पटवारी सी प् yükहं की लिएकी 80 बांशे ले गेडी प्रिवार्नव हचस वंद रहा देशन ते इना दा नाम जेड़ेकी जुदो आ देरा देशसी पहने ओज तर देमन الف sözर्ष्थ विटेकी नाम रखे हैं नानक में श्रीगु नानक देव जी से माता जी दना की सी माता जी दना सी माता त्रिप है अग्येशव Medienanak Deатыव पैंची कौन से श्रीगु Unankay Advri cat ૈભ આને એની ફયને ડૂ hjälach ઇને તલો યે ખླરખ શાબરુુઈ सच्चा सोदा किने रुपैनाल किता सी चुहड काना नामी स्थान ते शिरीगुरुनान के देवजी ने फुक्खे साधूने लिड़े की चुहड खाना चुहड खाना इजाद रखना ठीका ओथे बीर पैदा सच्चा सोदा किता सी फुक्खे साधूनों पोजन शिका कि ग्या ड़धान्दी प्राप्ति दे समेशिरी गुरु नानक देव जी उमर सी 30 सालाँ दी क्योकि शिरी गुरु नानक देव जी 1417 ऐवेच जनम तहां होया तेनन ग्यानुथि प्राप्ति वियास 149 में टे विच नई प्रों से सिक्स्टिन आइन माइनस करने तीसं आलंडी मार्द विच श्री वुनारकद आए धेव्य जी नूद्य ग्यान्धी प्राप्ति प्राप्ति सिर द्लम नक देव जी नूद की निहीं थे कनडे थे ठीक है कि लिएने दिधे कनडे थे जित्था अज्चाल रव दुझांद कार्थ कहा जानाए जिसमां ऐसPlease ना पषी न से पाहली। एक हाथ देविच जड़े की रोटी मलिक पाक गो जी ते एक हाथ देविच पाइ लालो जी हुझा कि इस प्रशाद देनों भड़े यह टेइंग उननों चूड़या था पाई लालो पाईपावाइल अप्ली कांसी अरभी दिट कhmen ही ते लोगाने खून पसीन ने दिये कमाई दे विचे ओना कमाई हुई रोटी जिस करक्यों दे विचे खून दिया ता रवेंदिया सी ता सब्तो पहला मतलगी उदासी दे विचे किते गई सी सायधपूर दे विचे जित्थे वरन मलीक पाउन पाइलालो जी सी अगला है शिरी गुर्णानक देवजी दू मुलाकात सज्जन ठाकनाल किते हुई सी ता ता लुम्बा देविच शिरी गुर्णानक देवजी दू मुलाकात सज्जन ठाकनाल हुई सी सिरी कुरनांक देवजी में चिरी वी राजनाहं में शिवनात कि इस स्थान में आजकालت 15 साही ύंट दे नगार जंडाना ज्स ब्लीकणदारी पहाड रोक थे पंजे नाल रोक थे पंजा साहीब और बने होया ते उत्तों सी हसन अबदाल पहला हसन अबदाल सी जीसन वाज़िकल पंजा साहीब कहा जाना थे तो ते इसी बली कंदारी शिरीगूर नानक देव जी ने सार प्रमात्मन सुरूप की है ता हूं प्रमात्मन सर्वशक्ती माने ता प्रमात्मन हमेशा रहन वाला तेहे नुर्गुण विया ते सर्गुण विया ता प्रोकत लिखे सारे जड़े के अपना अंसर आजुगा श्यर्वुनानक देवजी ने मनुख दे किन्च वरिय दसन्य ता पंच काम करोद लों मोहकार हम जी स्टू टीजेशी तासी जड़की श्यर्वुनानक देवजी ने जे देवीच चार वरे बतीर किती सी लुकां ध्युला अग्यान फैला होया अंदर फैला होया ओतो गुरु लोकानु दूर करना ठीक है गुरु जी दा उदासियानों देश थी कि लोकानु ग्यान दे चाननवान लेक्यों अग्यान दें दे रेतो दूर ठीक है उन्हानु असल जड़या है उन्हानु सच्चे मारगते चलो ना हांजे शिरुगुर्नान के देवजी ने अपने जीवन दे अंतिम बरे अगला कोशन आगे शिरुगुर्नान के देवजी जोती जोत कोदस मायत 1540 वी देवीच ता शिरुगुर्नान के देवजी ने अपने अंतिम 18 वरे लिडिकी करतारपूर देवीच वतीत किते सी 1521 वी द लिए कंडे थे किति सी 1521 वी देविच ते कर्तारपूर देविच शिर्गुर्णानक देव जी ने जड़े के करतारपूर पाकिस्तान वाला जड़ा बसाया करतारपूर दा शब्दी अर्थ है इश्वर दा शहर करतारपूर दा शब्दी अर्थ है इश्वर दा शहर अगे है सिखाने दुझे गुरु साहिवान ता सिखाने दुज्य गुरु साहिवान होने शिरी गुरु अंगा देव जी शिरी गुरु अंगा देव जी दा मुडला नासी पाई लेना जी पाई लेना जी आगला कोशन आये गया पाई लेना जी शिरुगुरंग देवजी दे मुडलना कीसी पाई लेना जी अग्ये है शिरुगुरंग देवजी दे पिता जी कौन सान्ता शिरुगुरंग देवजी दे पिता जी सान जीडे की फेरुमल जी फेरुमल माता सब्राई देवी पिता फेरुमल ते शिर्गुरु अंग देवजी दी स्पत्नी कॉनसांता विब्बी खीवी जी शिर्गुरु अंग देवजी कदो गुर गद्धी ते विराजमान होय ता शिर्गुरु अंग देवजी 1548 वी देवी चगुर गद्धी ते विराजमान होय शिरीगुरु अंग देवजी दा जनम कदों होया? शिरीगुरु अंग देवजी दा जनम 1540 वीनु मत्तेरी स्राई जड़े की मुकसर तो 10 किलोमेटरी दूरी तेया उत्ते होया 1540 वीनु शिरी गुरु अंग देव जी दा जनम, दुजे गुरु साहिव जी दा जनम 1540 वी नुए मत्तेरी सराय देवीच ते शिरी गुरु अंग देव जी पहला पगवत दुर्गादी जड़ी की पुजा कर देशान अगले है शिरीगुरु अँग देव गद्धिते विराजमान अपने होगए अपना कोश्चन श्रीगुरु अंग देवजी ने तार्मिक सरगर्मियादा केंदर केड़ा सी ता खडूर साहिव सी ते गोईंद वाल्दी नी रखी सी श्रीगुरु अंग देवजी ने ते बॉली दे निर्मान करवाय सी श्रीगुरु अमरदास ची ने किस गुरु साहिवा ने गुर्म की लिपिनु अर्मन पेर बनाया सी ता शिरी गुरु अंग देवजी ने अग्य है उदासी मद्द संस्थाप कौन सी बाबा शिरी चांद शिरी गुर नान के देवजी दे बेटे सन बाबा शिरी नमबर 67 शिरी गुरु अंग देवजी नु मिलन खडूर साहिवा आया सी ता आया सी हिमायू जदो शेर्शा शूरी तो हार गया सी तो उस्तो बाद हिमायू शिरी गुरु अंग देवजी नु मिलन खडूर साहिवा आया सी अगला है शिरगुर अंग देव जी जोती जोती जोत कोद समाईने ता शिरगुर अंग देव जी जोती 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 जो नोखी शिरिगुर अंग देव जी दे स्पुत्रीं सान, ते शिरिगुर अंग देव जी दे पुत्र सान, दात्तू ते दासू, सिखाने तिज्य गुरु साइवान होईने शिरिगुरु अमर दास जी, बिबिपानी कॉन सान, ता बिबिपानी कॉन सान, ता बिबिपानी शिर चुरह वल्दाषजी दो ब turi लोगते दो पुरुए अगला हैत्या Unknown दोकर घृ जबरान संपर करान ते अमरी सर दे विच नमे पात्षय जीदा जनम भी होया सी ठीक है ते अमरी सर जिले दे विच ही श्री गुरू अमर दास जीदा जनम होया सी बतले कि श्री गुरू अमर दास जीदा जनम अमरी सर जिले दे विच ते नमे पात्षय जीदा जनम भी अमरी सर जिले दे विच हो पितेजी गुरु अमर्दास जी वैशन मर्देव नी आई सी। कि ते सत्ता ते बल वंड शिरी गुरु अंग देवजी दे दरवारी कभी जान। सत्ता ते बलवंद अगला कोश्चन हूं अगला है गोईंदवाल साहिब दे विच बॉली द द एर्मान करवाया सी 356 जी ने शीरीगरु अमर्दास जीने पंद्रास्स ऊब बंजे शुरू है 157 कंद्रास्स ऊनाहाट 11.70 वी इविचे हैं कार्ज सम्पूर्ण होया गोईंद्वाल साहिव दी बॉली विच किन्या पॉड़िया बन वान जागी इसी ता चरासी ते जेड़ा सिख हर पॉड़ी ते जबजी साहिव दा पाठ करके इशनान करदर ते ठीक होदे चरासी जेड़ी की जुन्नी कट्टी जा दिया कि किस गुरू साहिव दे मंजी प्रथरी स्थापना किती ता मंजी प्रथरी स्थापना किती घुञ連 कि मंजी न Mississippi समय देयात्मक जेड़े की चीछ를.. ऐ ले यहाली मंजीय नि स्थापना किती आपने प्कुरों मंजीय दा कंती बनवागति अग्य है श्री गुरु अमर्दाज ने की स्कुरिती दा खंडन किता सी ता बाल बया सती प्रथा पर्दब्रथा दा खंडन किता सी श्रीगुरु अमर्दास जी ने तार्मिक सरगर मियाना केंदर我ब साहिब श्रीगुरु अमर्दास जी ने अनांदसही बांदार जर्विक nace जोती जोत कदो समाई ताated अंसर है 1534 वी देविच सिखाने चोथे गुरु साहिवान उने शिरी गुरु रामदास सी शिरी गुरु रामदास जीदा जड़ेकी जनम होया सी 1534 वी देविच 1534 वी नू चुन्ना मंडिल होर देविच 1534 वी नू चुन्ना मंडिल होर देविच श्री गुरु रामदास जी दा जनम होय सी श्री गुरु रामदास जी सोड़ी जाती दे नार्स वन्दे सान सोड़ी जाती नार्स वन्दे ते गुरु साहिवान सान श्री गुरु रामदास जी ते श्री गुरु रामदास जी दा पहला नासी अगलाए कोशन आए वा, मुडला लाना कीशी पाई जेठा जी, ते श्रीगुरू रामदास जी पिता जी दा नाज जिडे की, हरीधास जी, ते कुँ गणियें वेच दे हुँँदे, श्रीगुरू अमरदास जी पहला ठिके, बड़िपन देवीच, श्रीगुरू रामदास जी दे तिन पुत्टर संद पिर्थीचंद महादेव कि च्ट्टें शरीगुर। अरजत देवजी फिरीचंद कौनिसी त Disney पिर्थीचंद शिरीगुर। लिदा प्रालाशी कि चौ्ट पाति जीर्चंद देवजी स्ट्ट्रा सिरे पालाशी समें इस संटोग सरश्रोवर थे दस्वांद जड़ेकि अपनी आमदना दसमां हिस्सा गुरु दे नाते पेट करदे सी तो दसमांद गुरु अर्जन देव जिते समें शुरू होई सी ते हैंमसांद प्रत्प अंत में मिश्ण प पर इस्टाचार हो गए था श्रीगुरू गोगिल सिंग जी ने खाल सापांधी साजना समें मसांद प्रतानों खतम करता सी क्योंकि मसांद प्रिस्टाचार चारव होगी इसी अग्या किस गुरु सहिवान दे समय उदासियां आते सिरी गुर रामदास जी तरह接ी जी यहाझ आगा है, शिरी गुर रामदास जी जूतितर नुर्टा को द HER ठाESP29, शिखाने पंजबे गुरु साहिवान होई ने शिरी गुरु अर्जन देव जी शिरी गुरु अर्जन देव जी दा जनम होया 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 शिरी बिभी पान्नी जी शिरी गुरू अर्जन देव जी दे माता जी सन, शिरी गुरू रामदास जी दे स्पत्नी सन, तिज्य पात्षय जी दे स्पुत्री सन, ठीके, ते गुरू अर्जन देव जी दे पिता जी चोथे गुरू सहेवन शिरी गुरू रामदास जी सन, शिरी गु पत्ति चांदा पुत्तर सी जिसने मेहरवान नहीं जड़ी की जन्मसा खेली की सी मेहरवान नुवर्दास ठीक है पिर्थी चांदा बेटा सी ए अग्यां शिरीगुरु अर्जन देवजी गद्धी ते विराजमान कदों होए ता 1580 वी देविच होए शिरीगुरु अर्जन देवजी दा गुरु काल 1580 तो लेके 1626 वी दाक सी तो शिरीगुरु अर्जन देवजी इनने शहादत प्राप्त किती सी अग्ये है नक्षबंदी दा हेड़कवर्टर किछे सी ता नक्षबंदी ना हेड़कवर्टर सी सरहंद देविच नक्षबंदी तेव जी ने हरु मंदर सहीव दी नीप पत्थर कदो रखवाया सी ता 1588 केई जगाते अपनों 89 भी मिलदा 1588 नाने में देविच ठीके नीप पत्थर रखवाया सी सूफी संत मिया मीर्तों ते हरु मंदर सहीव दी विच पहला परकाश गुरु आधगरन सहीव जीदा होया सी 1644 भी मिलदेविच ते हरु मंदर सहीव दी नीप पत्थर मंदर रखवाया सी सारीदा 1621 भी मृष सी 174 भी मिलेच पहला परकाश करुआया सी यसीव आधगरन सहीव जीदा बाबा बुड़ा जेन पहले ग्रंति वनाया सी। ते हरी मंदर दार्थ किया इश्वर्दा मंदर हरी मंदर दार्थ है इश्वर्दा मंदर ते अमरी सरोवर्दे विच कार है जिड़े की हर मंदर सेवधी उसारी करवाई गे सी ते तरन तरन शहर दी स्थापनावी शिरी गुरु अर्जन देव जी ने करवाई कर्तारपूर जड़ा हैंगा जलंदरवाली साइड ए वी शिरी गुरु अर्जन देव जी ने किती सी ते गंगसर जड़े की खुज इते खुद वाया गया सी ओवी जड़े की करतारपूर साहिब देविच्छा इश्वर दा शहर जीदा अर्थ है ए हैंगा जड़े की जलंदर वाली साइड ते जड़ा रावी ने जीदे कंड़े पाकिस्तान वाला ओ श्रीगुर नानक देव ज श्रीगुर अर्जन देव जी ने करवाया थी आद्गरान साहिव जी दा संकलन कदोकार्ज पूरा होया सी शोड़न सो चारीस वी देविच्छ आपा पहला इसारबश डिसकस कर चुके कि इनी बानी दर्ज है देविच्छ आद्गरान साहिव जी दा पहला प्रकाश किते वर बॉद्डा जी नूँ कि सिखाने केंद्रित cuidadoứng पूरा डिसना इादम साहिव जी देविच्छ gir दोच्वाया न ना है श्रीहर मंदर साहिव ईयե गेर्दत म कथकी किस की तो जिए के और दुनललापा नदालाव कौुछत भचता नर अमद्न्यने दानी जहांगीर ही। शिहीदती देनवाले सिखाने पहले गुरु सहाइवान कान हो य Mendhati na shiriguru अर्जन देवी। शिनाने मीरिते पिरी नांधी दो तलवारां ता रंकितने सी नमीनिती बनाई सी अकाल तक सावज दा निर्मान करवाय सी शिरी गुरु हर गोबिंधी ने छे में पात्षाई जी ने ते अकाल तक तदा अर्थ है इश्वर्दी गद्धी ते अकाल तक तदा उसारी जड़ की कार्ज शोणा सो नौ इस विदे वीच समपूर्ण होय सी 1666 विदे वीच उसारी दा काम शुरू होय सी ठीके 12 फूट उच्चा थड़ा बनाया गया सी मीरी जड़ की पीरी तार्मिक अध्यात्मिक परतीक सी ते मीरी संसारीक परतीक सी दो तलवारा शिरी गुरू हर्गो विन जीदा जनम कदों होया ता शिरी गुरू हर्गो विन जीदा जनम दिड़ा की कदों होया पने ये दसना पहला पा डिस्कस कार चुक है कि नौमे पास्षय जीदा ते इक कपने डिस्कस किता सी शिरीगुरु अमर्दास जीदा ठीक है ते शिरीगुरु हर्गो मिन जीदे पांज बेटे सन बाबा गुर्तित्ता सूर्जमाल अनिराय अटालराय ते शिरीगुर तेक बहादर जी शिरीगुर तेक बहादर जी दा मुडल नासी त्यागमाल करतारपुर्दी लड़ाई देविच गुरु जी ने जड़ी की बहादरी दखाई जिस करके शिरी गुरु हर्गो बिंजी ने त्याग मलतों नाम बदल के तेक भादर रख्या तेक भादर दर था तलवार दा तनी ते शिरी गुरु हर्गो बिंजी दे 21 पुत्रिसान बिबी बीरू बिबी बीरू जी ठीक है गुरु झीनु जड़ेकी बंदी चोड बाबा जी दे नान और वी जानाई जांदा शिरीगुरु हर्गो बिंद जीनु श्रीगुरु हर्गोविंजी नुगुवालीर दे किले दे वीच कैल किता सी जहांगीर ने मीरी ते पीरी दिप्रता किस गुरु साहिवाने श्रीगुरु हर्गोविंजी ने अकाल साग्दार निर्मानी भी अपना हो गया बंदि छोड बाबा खिस गुरूर साहिबाननू की अजनाrive शर्गुर हर्गोविंजीनू शर्गुरू हर्गोविंजी तरह मुग्ला मिचकार पहली लडाई जड़ी जीदा कारणसी बाज पहली लड़ाई जड़ु अम्रिसार्थी लड़ाई सी जीज दा कारंसी बाज, यह हुई सी 1634 विनौ, यह सी जड़े लड़ान्यं सी थomasap शाज आदे साना देनाल ते श्री गुरु हर्गों बिंजुते मुगलाम चकार लड़ी की अमरी साथ लड़ाई 1634 वीदे विच मैं सारी दस दने 1634 अमरी साथ लेरा लड़ाई 1634 जीधा कारण सी दो कोड़े ठीक्या ते उस तो बार सी जड़ी लेरा दी लड़ाई है बठिं किर्दपुर साहिव श्री गुरु हर्गों बिंज안 सही छे में पात्षाई जीने पात्षाई जीने किर्दपुर नूजिड़ा की विसाया सी किर्दफुर कहलोर्दि राजा कल्यान चय य ने फुमीदां किती Legends,ало?」 शापना किती से किर्दपुर साहिब ढलत आदो है, इश् अगला कोशन ना दाराशी को कौन सी ता दाराशी को सी शाज हादा जड़ेकी बड़ा बुत्तर शाज हादा बड़ा बुत्तर इहें जड़े की गुरु जीने इस दी हल्प किती सी दाराशी को दी शिरी गुरु हर राय जीने ते फूल नामी व्यक्ति नो आशिरवाद दता सी शिरी गुरु हर राय जीने कि अगे है ॹशुरी अहरॡ सब्सक्रों कि जिरो अधाता है यंचुरत सब्सक्राफ तो छिसा नुब साकते ना गशुन तो dejar न हुए किगाए किई पूर्णावी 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 गुरुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटुटु लिटे विच राजा जैसिंग दे बंगले दे विच ठहरे सान। अग्य है सिख्छाने नौमे गुरू साहिवान कौन होईने ता शिरी गुरू तेक बहादर जी मुडला नासी त्याग माला शिरी गुरू तेक बहादर जी दे पाल किती सी मक्हन शाल वानाने त्यों लौंग कोशिंच तुसी रूइड करले ना कि में ठिक है श्रीगुर तेक बहाद्र जिद जनम के सिल्भर 24 21 āसर श्रीगुर तेक बहाद्र जिद पिता नगेराण सी में पातशय जि श्रीगुर हरकोविनझ छी चान। थे मात्ताघह जिदे नाशी जड़े की नानगी लिख्या मिलता पन ते शिरी गुरू तेक बहदर जी जड़े की बकाला देवीची निवास किता छी नणे 20 साल ठीक है बी वरे ते श्री गुर्ट एक बहादर जी दे स्पुत्तर दाना सी श्री गुरु गोबिन सिल जी ते श्री गुर्ट एक बहादर जी दा जीडे की मैरीज होई सी स्पतनी सान माता गुजर कौर जी ते तीर माल कौन सी के भी कोशन आ जाना हुंदा कि तीर मल गुर्त एक बहादर जीदे प्राजडे की बाबा गुर्त इता जीदा बेटा सी तीर मल तेपा कैसा रे गुर्त एक बहादर जीदा पति जासी तीर मल गुर्त एक बहादर जीदे मुडला ना त्याग मल सी पने गोगा डिसकस सा ते श्र्गुरत एक भाधर जिदे पिता जिदा नांकी सी एभी पने करला है श्री गुरु गोविन्ची माता जिदे ना माता नांकी मिल्दा पनू नांकी killersी गुरत एक भाधर जब्यया भी पन्रिस्कस कल ले माता गुजर को ऑर्जिनल उस व्यक्ति दा नाल सो जीस दे जतना साथ कई से तो होया कि गुर्ट एक भाधर सी खने असले गुरुने मक्खन शाल लवाना मस्तुआना नी लवाना लिड़ा की एक समुद्री जहाजे दा डुबरे से बपारी सी चक नान की भाद्र जी ने चक नान की दिनी जडे की बिलासुर्दा राजा सी दीप चांदी पत्नी दों जड़े की चंपा सीव दी पत्नी दाना उस्तो गुरुजी ने 500 पैदे विच किर्थपूर दे नेडे मक्खो वाल दी जमीना जड़े की खरीदी सी ते मक्खो वालों थेक नमा नगरब साहिजी सी दनार खेसी चाका नान की ते एदे आलेद वाल दे विच अनान्तपूर साहिव जड़े की ना पैगए अब कि है चाक नान की बाद दे विच किस अनानाल प्रसीद होया तपने हुण्डे स्कसकता श्री अनान्तपूर साहिव दे नाल किस मुगल बाश्या दे देश दे श्रीगूर तेक बहादर जी नू शीर किता गया सी दिली किदास जी नू उबलदें देगे दे विच ते पाई सती दास जी नू जड़े की रूनाल पे टकेशिर किता गया सी, ते पाई मती दास नू आरे नाल चीर केशिर किता गया सी शिर्गुर्त एक बहादर जी नू तेल का जंजू हिंदू तरम दीखातर जड़े की अपने शाधर दरती सी ते 16 पंटतां दा जड़े जठा अनादपुर सह्थी विच फर्याद लेकिया आए सी किंके उते मुसलमान जड़े जवर्दास तिरों नू मुसलमान तार मुकबूल करवारे सी ता उसी पंटतां दा जड़े मुखिया सी किर्पा दास ठीक है की ता ते पंट किर्पा नाम भी ना मिलदा हिंती चादर दे ना शब्द की सगुर्व ली वरते जाने ने ता शीरगूरते कबहादर जी लैए शिखा ने दसमे गुरू शीरीगूर गोबिन सिंग जी श्रीगुर। गोबिन सिंग जी दे माता घुजर कौर जी श्रीगुर। गोबिन सिंग जी दे मुडरा नासीप गोबिन दराई जागोबिन दास ठीक है। श्रीगुर गोभिण सिघ्ध जी साहेब जादे सेख जादधा बाबान भी में श्रीगुरु गोभिण निदे द screenshot in 1000बें गुर्धागा सा रगैं स्लबदकोर से लिए विजल नाय जात्छा गता ह्वाँ हम अनुकर बस preoccupy ठे़ा जितśnie distribute चीश पहला समी अनुवारम panorama से ठेव संवारी द्राव संसकार के या सी चूल गुर्धाव गन्ज पॉंटा साहिब दा अर्थ है पैर रखन दी था ठैरन दी था ठीक है शिरीगुरु गोबिन सिंग जी रहे बनाएगे नगारे दना की सिरण जीत नगारा पूर्वखालसा ते उत्रखालसा पूर्व खालसा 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 पांदी सार्जनों तो पहला वला समा ते उत्तर खालसा खालसा सार्जन तो बाद वला समा 16 नुदे निमतोलेके 178 स्विताको उत्तर खालसा खालसा पांदी स्थापना शिरी गुरु गोबिन सिम्जी ने कित्ती सी सोड़ान सांध हैविच जोड़ान mów imag 15 वीच विसाक्षी वाड़े दिन sth hall says पहले लडाई 1421 वीदे विच वोई लडाई डी लडाई 1424 वीदे विच इस लडाई दी विच गुरुजी नू जड़े ऍटिक इस लडै विच शी थी ता चम कोउर सही नटाइए डिज शीरी गुरु गोबिन शींग जी ने और गेटी चिठ्धी लिखी ता जफल मां जित्धे दी चथी जफल मां किस पाशा विच लिख्या गयी थी फार्सी पाशा विच के द्राना लडाई धाना नारे शीरी न प्रणादा स्थान क्योंकि जड़े गुरु गोबिल सिंग जी नू चाली सीख विदावा लिके चले गले सी दुझी लडाई देवीच नंदपुर साहब दी लडाई देवीच उनने खिद्राना लडाई देवीच खिद्राना लिटा अप्त जड़ी लडाई हुए सी उस दे मुक्तिदा वर्व दता सी जिस करके खिद्राणा ना मुक्तसार पेगा सी शिरी मुक्तसार साहब की सनगरदा ना पेया था क्युरु पशितर्नादय के व्राएंवा अ appelle से चे श्री गुरु गोबिल सिंगी जी चोटे साहब जाद्द मेंनों सीहइर किती बजीर खाने कहान शिरी गुरु गोबिल सिंग जी गदों जोती जो समाय ने 1788 वी देविच नदेड साहिव देविच अब कि हैं बंदा सिंग बहादर जणम कदों होया था बंदा सिंग बहादर दा जणम होया सी 1670 वी देविच कश्मीर देपुनष जिल्ला रजोरी पिंड़ देविच होया सी ठिक्या ते बंदा सिंग बहादर दा मुडला ना सी लश्मन देव ते जदों विरागतार लें सी विरागतार नतों बाद क्योंकि हीर निन शिकार करता सी शिकार उस्तों मान बहुत जाले प्रभावित हो इस सी विरागी वन तो बाद Lubanda Sengh Bahadar न से अपना ना कीरख्या माद दास की यह नचोologist dal बहुत जांकी प्रशाद नामी व्यक्ती देदय प्रवाव्देव एठा पहला सोनी पात तुते हमला ते पहली जेत बंदा सिंग बहादर दी समाने दीचित सी पहली जेत समाने दी जेत सी बाई जड़े की लडाई से जड़ी सरहानदी लडाई 22.310 विन ते बंदा सिंग बहादर ने स्रहांदी जित तो बाद जड़े की जीमीदार प्रथा गांत कित्ता सी ते बजीर खांग कित्थोना मुगल बाशा सी कित्थोना मुगल सुब्यदार सी ताउसी स्रहांद दा बंदा सिंग बहादर ने स्रहांदे जुद्ध कदों हासल गिती सी 1716 वी देविच बंदा सिंग बहादर दी रास्ता नी ना की सी ता बंदा सिंग बहादर दी रास्ता नी ना सी लोगड ते बंदा सिंग बहादर ने कि बंदा सिंग बहादर ने सिक्के जारी किते शीआ ँँ ते फारसी पाल की गो प्लाहध कोष्च ने अउधंट होंद that कि कि ने वी ओफरे सिक्के जारी किते सी ता बंदा सिंग बहादरों ते बंदा सिंग बहादर किस लडाई देविच हार गया सी ता ओ हार गया सी गुर्धासन गद लडाई देविच बाबा विनो ते बंदा सिंग बहादर देविच आपसी मत पेदकारनों इस लडाई देविच हार गया सी ते आखरी लडाई सी बंदा सिंग बहादर देविच डूर्णा सिंग्वा साह Trump हें तो पहला हैंॡ अधर शीद करूंतों पहलो दे चार साला ने बेटे नुगी जड़ी की शीद किता कैसी बड़ी बेर है मी देना लो सो ए सी था डे वेरी शॉट कोशिन आंसर इना दे वुचे था डे वान लाइनर बाण जानेंगी ठीक है थैम्ट्स